हेलो, तो आज हम डिस्कस करेंगे H P U B S C second year chem two zero one जिसका पेपर होने वाला है। उसके अंदर आप कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करें कि आपके अच्छे मार्क्स आ जाएं और कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और कौन कौन से सेक्शन और किस तरह से पेपर आएगा। ठीक है, तो हमारे टॉपिक्स कवर होते हैं solution, phase equilibrium, conductance and electrochemistry और साथ में और, और ऑर्गेनिक है ना, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। फ़िलहाल ये तो मैं फिजिकल का बता रहा हूँ, इसके बाद ही मैं तुम आपको फिजिकल का और ऑर्गेनिक का भी बताऊँगा। इतना तो सभी को पता है कि चार सेक्शंस होते, पांच सेक्शन होते हैं A B C D E. हर एक सेक्शन टेन मार्क्स का होता है। पहले जो चार सेक्शन है वो हमारे चार सेक्शंस में से आते हैं और जो लास्ट होता है वो पूरी मतलब जो पूरी दोनों बुक्स को मिला के M C Q, true false और फिल इन दी ब्लैंक्स आते हैं। फिफ्टी मार्क्स का एग्ज़ाम होता है। मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताता हूँ अब। ओके, तो अब फर्स्ट ऑफ ऑल आता है हमारा फर्स्ट चैप्टर जो है ये हमारा thermodynamics of solution, section A. Section A में अब दो चैप्टर आते हैं, एक आता है सोल्यूशन और एक होता है फेज इक्विलिब्रियम। तो सोल्यूशन के अंदर ना दो चैप्टर्स हैं, एक है ये सोल्यूशन है, एक है ये Nernst distribution law and its application and, मतलब ये दो चैप्टर हैं, आपकी बुक में दो चैप्टर दिए होंगे और ये थर्ड चैप्टर है। तो इन दोनों में से फर्स्ट ऑफ ऑल आपने कोई एक करना है, इन दोनों में से आपने कोई एक कर लेना है, अच्छे से करना है। एक मेरे अकॉर्डिंग मैं तो सोल्यूशन ही करूँगा, आप भी सोल्यूशन, सोल्यूशन वैसे ईजी है तो मैं सोल्यूशन करूँगा, बाकी आपकी अपनी इच्छा है, आपने दोनों में से जो करना है वो कर सकते हो। और अब बात रही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, तो मैं सोल्यूशन के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी बता देता हूँ आपको जो इंपॉर्टेंट है। जो एक तो ये आपके पास है vapour pressure composition, temperature composition का फॉर आइडियल है नॉन आइडियल सोल्यूशन, ये भी इंपॉर्टेंट है। लीवर रूल भी इंपॉर्टेंट है, एजिट्रोप्स भी इंपॉर्टेंट है और क्रिटिकल सोल्यूशन टेम्परेचर भी इंपॉर्टेंट है। Effect on impurity on the partial miscible miscibility of liquid, ये भी इंपॉर्टेंट है। और नर्न्स्ट डिस्ट्रीब्यूशन लॉ एप्लीकेशन पूरा चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर आप सोल्यूशन पार्ट अटैम्प्ट करोगे तो सोल्यूशन आप पूरा, मेरी तो यही है कि आप पूरा चैप्टर पूरा ही करें, पूरा सोल्यूशन चैप्टर पढ़ें। हाँ, वो आप सोल्यूशन में से जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उन पर ज़रा ज़्यादा मतलब ज़्यादा गौर करना, बाकी आप हर एक चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए, क्योंकि अगर आप एक चैप्टर पढ़ रहे हो तो उसे अच्छे से पढ़ना। तो ये रहा हमारा सेक्शन ए की बात। आगे देखते हैं नेक्स्ट नंबर सेक्शन नंबर बी की बात। सेक्शन नंबर बी में भी यही सीन है, आपका दो चैप्टर हैं, एक ये चैप्टर है, एक ये चैप्टर है, एक चैप्टर कंडक्टेंस है, एक चैप्टर है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। जिनको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री अच्छे से आती है वो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री करें, जिनको कंडक्टेंस अच्छे से आता है वो कंडक्टेंस करें। अगर आप मेरी बात करो तो मैं कंडक्टेंस करूँगा, मुझे कंडक्शन कंडक्टेंस ठीक लगता है। और कंडक्टेंस में भी बात रही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, वैसे तो आपको कुछ भी पूछा जा सकता है, पर फिर भी कुछ ऐसा होता है ना इंपॉर्टेंट जिनको आप ज़्यादा मतलब पढ़ेंगे। तो मैं कोहलराउश लॉ इम्पोर्टेंट है आपका, migration of ion topic important है, transference number, its experimental determination of Hitott's moving boundary method, ये इंपॉर्टेंट है, है ना, इंपॉर्टेंट। और एक यहाँ पे कंडक्टोमेट्रिक टाइट्रेशन, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
बहुत बार एसिड बेस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मतलब आप कंडक्टेंस पढ़ना सारा, पर जो जो टॉपिक मैंने मेन मेन बताए उनको अच्छे से पढ़ लेना। या डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल, ये भी रिपीट हो जाता है, तो आपको पता होना चाहिए, है ना। अगर आपने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री करना है तो आप उसमें से अपने आप देख लेना। नेक्स्ट आगे चलते हैं section number C. Section number C में भी यही है, आपके पास दो दो आपके पास, हाँ सेक्शन नंबर सी ये आपका ऑर्गेनिक है, ये अब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आ चुकी है आपकी नेक्स्ट बुक। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जो ये वाला पोर्शन है ये दो चैप्टर्स हैं, ये वाला आपका थर्ड चैप्टर होगा, इसमें वन और टू चैप्टर आएगा, इसमें थर्ड है और ये आपका फोर्थ चैप्टर है, ठीक है, मुझे लगता है जैसे। अब फोर्थ का तो सेक्शन डी का तो आपको कार्बोहाइड्रेट है, ये सारा ही करना पड़ेगा क्योंकि आपका कंप्लीट है। हाँ बीच बीच में से आप कुछ कर सकते हो अगर आपने करना हुआ। चलो पहले मैं आपको इसका बता देता हूँ। कार्बो, कार्बोक्सिलिक एसिड और कार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव मैंने ये करना है। इसमें इसकी नेम रिएक्शन है हेल वोल्हार्ड ज़ेलिंस्की रिएक्शन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। और जैसे कि ये nucleophilic acyl substitution, alkyl substitution का इंपॉर्टेंट है, ये मैकेनिज्म पूछ लिया जाता है। रिफॉर्मेट्सकी और पर्किंग कंडेंसेशन और एच ए तीन नेम रिएक्शन है। एक चौथी स्टेरिफिकेशन, यहाँ पे लिखी नहीं है, स्टेरिफिकेशन हम वैसे याद रख लो। ये जो चार रिएक्शन है, चारों के चारों रिएक्शन आपने हंड्रेड परसेंट पढ़नी है, इन चारों के मैकेनिज्म भी आपने पढ़ने हैं क्योंकि ये चारों में से डेफिनेटली या एक या दो तो आपको आनी ही आनी है। नेम रिएक्शन ये चार है, ये चारों के चारों पढ़ना अगर आपने ये सेक्शन ओपन अटैम्प्ट करना है। बाकी तो आपने सारा ही पढ़ना पड़ेगा अगर आपने पढ़ना है। नेक्स्ट is carbohydrate. Carbohydrate का कंप्लीट चैप्टर है, आपको ये कंप्लीट ही करना पड़ेगा। हाँ अगर बीच बीच में इसका कुछ इंपॉर्टेंट है वो आप उस पर ज़्यादा फोकस करना, जैसे कि यहाँ पे म्यूटा रोटेशन का टॉपिक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और असेंडिंग और descending in monosaccharide, Kiliani Fischer synthesis, ऐसे नेम से बहुत हैं आपके बुक में। और जनरल प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं इनकी, ओपन और क्लोज्ड, हाँ ये ओपन और साइक्लिक स्ट्रक्चर पर भी क्वेश्चन आ सकता है आपको। मतलब कार्बोहाइड्रेट आपने कंप्लीट ही करना पड़ेगा, अगर बीच में से कुछ आपने छोड़ना तो छोड़ सकते हो, कोई ऑप्शन में आपको पता है ये अकेला ही चैप्टर है। जैसे कि जिनके दो दो चैप्टर्स होते हैं ना, उनमें ईजिली हम एक कर लें तो हमारा ईजिली क्वेश्चन वो कंप्लीट हो सकता है, पर आपको वो जो आप एक करने जा रहे हो वो आपको कंप्लीट करना होगा। तो ये था आपका, आप जो भी चैप्टर करें अच्छे से प्रिपेयर करें, जो इम्पोर्टेंट टॉपिक उसे बार बार प्रैक्टिस करें। I hope आपका पेपर अच्छा हो। जो मैंने बताया है आप वो वो ज़रूर पढ़ना और एक्स्ट्रा भी पढ़ लेना।